नाराइन नाराण फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए दिखाऊंगे बेस्ट चेस्ट और अपर चेस्ट का साइज लगा कर कटिंग करना इससे पहले वीडियो मैंने आपके लिए बताया था कि बेस्ट चेस्ट का साइज लगा कर हम कटिंग करना है तो जब 2-3 इंच का अंतर हो अब इनकी जो सोल्डर है यह देखिए जो आगे की साइट हलके से चुके हुए है किसी को कनफ्यूजन रहती है बड़े साज कभला उसे तो आर्मोल की गोलाई भी जाद आएगी और शोल्डर की चोड़ाई भी जाद आएगी ऐसा नहीं है यह देखिए मैं सोल्डर की अब यहीं से प्यूजच को रखना है और यहाँ से हमें गली की लं कुम आ रहा है साढ़े नोज अब यहाँ पर हमें आर्मोल की गोलाई का साइज लें आ पहले हमीं फ्रिक सब्सक्ण आ है यहाँ रखेंगे तो यह आएगा फिक स्पत कआई है मैं आपके लिए पता happens ना और पीछे से इंची टेप बिल्कुल गिरा हुआ नहीं होना चाहिए नीची की साइड बिल्कुल सीधा होना चाहिए इस तरीके से अब यह देखिए अपर चेस्ट आ रहा है इनका 38 इंच एक इंच हम लूज रखेंगे तो यह आएगा 49 इंच अब यहाँ पर हम बैस चेस्ट को ना पिएंगे यह देखिए बैस चेस्ट आ रहा है इनका यहां पर 40 इंच अब यहाँ पर हमें एक निच लूज रखेंगे तो यह आएगा 41 चेस्ट में और आपर चेस्ट में दो इंच का अंतरा आ रहा है अब उपर से हमें इन टेप कर रखना है सोल्डर के चोंट के हा अपना है बैस पूंड की लंबाई आ रहे हैं यहां पर 10 इंच अब यहीं से हमें गली की लंबाई कुमा अपना है गली की लंबाई आ रहे हैं चेंच अब हम कमर का साइज लेंगे कमर का साइज हमें बहां पर लेना है जहां तक हमें बिला उसकी लंबाई रखना है तो इनकी मोटाई आ रहे है कमर की 34 इंच अब हमें slips का साइड लेना स्लिप्स आप अपने गोड़े रख सकते इनकी slips की लंबाई हमें 8 इंच रखनी है तो यहां तक नहां तक हमने slips की लंबाई का साइड लेना यह देखी इसकी चोणाई आ रहे है पौने 12 इंच नापको हमने नोट कर लिया है अब इनकी सोल्डर चोड़ाई आ रहे है चाउदा इंच तो चाउदा को हम आधा करेंगे यह देगे इस तरीके से हम चाउदा का आधा करेंगे तो यह आएगा साथ इंच अब मैंने आपको पहले भी बता है जब भी हम डीब गला बनाते हैं तो उसमें से हमें जितनी भी सोल्डर चोड़ाई आ थी उसमें से हमें दो इंच कम करना है अब इसके आधा करने में यह आ रहा है साथ इंच तो साथ में से हम दो इंच कम करेंगे तो सोल्डर च साइज हमें सबा 5 इंच पर लगाना है अब यहां पर भी हमें सबा 5 इंच पर मार करना है और यहां से हमें लाइन को मिलाना है अब हम लंबाई का साइज लगाएंगे लंबाई 14 है एक इंच मार्जन तो हम 15 रखेंगे अब यहां से हमें सीधी लाइन को मिलाना है अब हम लगाएंगे चेस्ट का साई तो चेस्ट आ रहाता नाप लेने पर 49 इंच तो यहां पर हमें 49 इंच का चोथा भाग लगाना है अब चौता भाग 49 इंच का होगा यहां पर पोने 10 इंच और 2 इंच हम रखेंगे इसमें मारक करना है नीचे साइट भी पोने 12 इंच पर ही मारक करेंगे और यहां से हमें सीधी लाइन को मिलाना है अब यह देखी उपर सोल्डर चोड़ाई हमने 5 इंच रखे अब हमें नीचे साइट क्या करना है जब भी हम टीब गला बनाते हैं या फैला हुआ गला बनाते हैं तो हमें क्या करना है अब उपर सोल्डर चोड़ाई हमने पांच इंच रखें लेकि नीचे साइट हमें क्या करना है यह देगी नीचे साइट यहाँ पर हमें साड़े चार चिंची रखनी है और इस कोने से हम इंजी टैप को मिला कर रखेंगे बिल्कुल परावर देड़ इंच बाहर निकाल कर यह देखिए अब यहां से हमें आर्मुल्स की गोलाई टेड़ इंच पर लगाना है और यहां पर नीचे साइट हमें पोना इंच पर मार्क करना है अब फर जिन की पीट पतली होती है और बेस्ट पॉंट जादा आता है उस कंडिशन में हमें क्या करना है अब यहां पर हमें आदा इंच पर मार्क करना है और नीचे से हमें उतना ही रखना है और इस तरीके से हमें लाइन को मिलाना है यह देखिए गला हम फैला हुआ बना रहे उस condition में पीछे के part की चोड़ाई पढ़ जाती है तो अभी देखिए हमारा जो margin वो यहां से रहेगा दो इंच यह margin हो गया और यहां पर यह देखिए यह 2 इंच margin हो गया और यहां से हम line को मिला कर margin को हम अलग करेंगे अब यह 2 इंच margin अब यह देखिए अब हमी क्या करना है अब हम इसकी आर्मुल्स के गोलाई को मापेंगे आर्मुल्स गोलाई आ रहे थी 17 तो 17 का आधा करेंगे हम तो 17 का आधा साड़े आर्थिंच तो यह देखिए तीन इच फैला रहे हैं नीचे से यह देखिए क्योंकि हम फैला हुआ गला बना रहे है अब यहां से हमें इंच टेप को रखकर line को मिलाना है और यहीं से हमें गली की गोलाई का safe लगाना है अब हम पीचे के तक्स के निसान लगाएंगे टक्स के चोड़ाई यहां से यहां तक कि हमें साड़े चार इंच रखनी है और लंबाई हमें पाच इंच रखनी है अब line के हमें इस side पोन इंच पर mark करना है और इस side भी हमें पोन इंच पर mark करना है और इस तरीके से हमें इंची टप को रखकर line को मिलाना है और यह देखिए यहाँ पर हमें इस बाली मार्ग से कटिंग करना है आप इस तरह से नाप लगा कर अपने विलाऊच की कटिंग करेंगी तो आपका विलाऊच एकदम पर्फेक्ट फिटिंग में बनकर तैयार होगा अब यह देखिए अब हम करेंगे आगे के पाट की करने के लिए हमने सोल्डर चोड़ाई रखी है साड़े पांच इंच गली की चोड़ाई रख रहा है हम धाई इंच अब लगाएंगे हम आर्मुल्स की लंबाई का साइज तो आर्मुल्स की लंबाई का साइज हमें लगाना है सबाब पांच इंच पर अब यहां पर भी हमें लगाना है तो 49 चोत्र वाग आएगा वून इते सिंच और यहां पर हम दो इंच मारजन रखेंगे तो दो इंच मारजन पॉनिभारा इंच अब आगे के पार्ट में हमें आद हें और बढ़ा लिए आगे के पार्ट में न भाय इंच बढ़ा या है इसकी पूरी चोड़ां र कम करके हमें कब लगाना है जब हम 3-3 दचा करbat लगांगे और जब हम स्ढ़ें तीन इंच का तीज़ा लगाना है तो हमें पीछे पार चे आगये के पार्ट में दो इज खनक कर 1,5 inch कम करेंगे और 3,5 inch पर मार्क करेंगे आगे के पाटके लंबाई रखेंगे हम 3,5 inch अब यहाँ से हमें सीधी लाइन को मिलाना है अब यह देखी अब हम लगाएंगे best chest का size तो best chest का size हमें upper chest से बेस्ट चैस्ट की दूरी 3 से 4 inch रखनी होती है है तो यह ने कर देखे हैं यहां पर हम चार इंच रख रहे हैं यह अपर चैस्ट है और यह पैस चैस्ट यहां पर हमने चार इंच पर मार्क करना złय AI बेस्ट चैस्ट आ रहा था एक तारीश इंच चो था फड़ा लगु तो चो था वाग आएगा 41 का упīתח ka 70 इंच पर मार्क करना है है और दो इंच रखेंगे हम मार्जन तो इंच मार्जन बढ़ाएंगे तो यह हो जाएगा से बार यांच अब ऊपर हमने आधा affects मार दिया एक्स्ट्र देंगे तो हो जायेगा 53ज अभी देखे यहां पर हमने इस तरीक elabor कर लान को मिलाना है अभे यहां पर चैस्त की चोड़ाय रहेए पशने 13 तो नीचे भी हमें absurd 13 पर ही मार करना है और यहां से भी हमें सीधी लाइन को मिलाना है अब ये देखी ये हमारा धाई इंच मार्जन इसको हम लाइन करके अलग करेंगे ये धाई इंच मार्जन हो गया अब ये देखी ऊपर सोल्डर चोड़ाई हमने साड़े पांच इंच रखिये तो नीचे भी हमें साड़े पांच इंच ही न मार्क करना है अब उपर से सेप देती हुई इस वाले मार्क से मिलाना है और अब यहां से सेप देती हुई हम इस नीचे वाले मार्क से मिलाना है अब लगाएंगे गले की लंबाई का साइच तो गले की लंबाई 6 इंच है एक इंच हम इसमें मार्जनाइट करेंगे तो हमें गली के लमबाई 7 इंच रखनी है और चोडाई हम रख रहे हैं इसकी पौने 3 इंच पर मार कर लिया है अब यहां से हम इंची टेप को रखकर इस तरीके से लाइन को मिलाना है अब यहां से हम गली की गोलाई का सेप लगाएंगे अब पहले हम इसकी कटिंग करेंगे फिर हम तक्स के निसान तो हमें इस तरीके से best chest का size लगा कर cutting करना है मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि best chest का size लगा कर cutting हमें कब करना है जब 2 से 3 इंच का अंतर आता है मैंने जो आज आपके लिए cutting दिखा ये इसमें best chest में और upper chest में 2 इंच का अंतर आ रहा है इसलिए हमने best chest का size लगा कर cutting की है अब लगाएंगे यहाँ पर टक्स के निसान तो यहाँ पर best point की दूरी हमें कितनी रखनी है जितना भी chest है उसका हमें यहाँ पर 10 वह से लगाना है आपको 10 वह से नहीं लगाना निकालना आता है की लंबाई आ रही थी 10 इंच तो यहाँ पर हम आजान जिसमें मार्जिनेट करेंगे और best point की लंबाई रखेंगे मुपर से 10.5 अब यहाँ पर हमें सीधी लाइन को मिलाना है जब हम best chest का size लगा कर बिलाउच की cutting करते हैं तो यहाँ पर हमें टक्स की चोड़ाई थोड़ी जादा रखनी है तो यह देखें इसकी लाइन के इस साइट हमें एक इंच और एक पाइंट पर मार्क करना है और लाइन के इस साइट भी हमें एक इंच और एक पाइंट पर मार्क करना है अब यहाँ पर हमें आगे के साइट एक इंच उपर मार्क करना है यह देखिए और इस तरीके से हमें सेप लगा कर इसके कटिंग करना है अब लगाएंगे हम सामने वाले टक्स का निसान तो इस टक्स का निसान लगाने के लिए हमें पेपर को यह देखिए इस तरीके से बिल्कुल बरावर फोल्ड करना है गले के हां से और यहाँ पर हम लगाएंगे टक्स का निसान तो टक्स की लंबाई रखनी हमें सामने वाली धाई इंच लंबी अब यहाँ पर बनाएंगे हमें एक छोटा सा सरकल अब हम लगाएंगे आर्मोर्स वाली टक्स का निसान तो आर्मोर्स वाली टक्स को हमें इस तरीके से लगाना इन दोनों सलके बीचा बीचा आना चाहिए इस तरीके से अब हम लगाएंगे साइड वाली टक्स तो ये देखें कि साइड वाले टक्स आएगी जो हमने वैस्ट पॉइंट का साइड लगाया था उसपर यह देकि त cred Technology मैं में आपको बता देती हूं कि टक्स को हमें कितना कितना दवाना है यहां पर हम इसेड़ाइं को 25 में के बाद अब अब इस वाली टक्स को भी हमें डबल फोल्ड करके दो पाइंट दबाना है अब यहां से भी हम इस वाली टक्स को हम तीन पाइंट तक दबा सकते हैं और बैस चेस जादा है तो हम इसको थोड़ा सा जादा भी दबा सकते हैं इस वाली टक्स को हमें एक इंच और एक पाइंट दबाना यह देखिए इस तरीके से हम डवल फोल्ड करेंगे और यहां से हमें डवल फोल्ड करने के बाद यह देखिए इसको एक इंच और एक पाइंट दबाएंगे अब यह देखिए यहां से हम इसकी बरावर सीधी लंबाई नाप रहे हैं टक्स की तो यह आ रही है तेन और हम तिर्ची ना पेंगे तो ये देखिए ये आ रहे है सवा तेन इंच ये देखिए यहाँ पर ये सवा तेन इंच आ रहे है तो इस तरीके से हमें चोड़ाई में एक इंच और एक पंट दवाना है और लंबाई में हमें इसको सवा तेन इंच दवाना है अब तीरा की कट करेंगे चेरा हम लगा रहा है इसमें 3া को साइड से हमने तीरा की लंबाय रख लिए 3 ओर सामने से रख रहा है हम साड़े 3 इन इचे तीरे में हमने आधी इंच का ही डिफ्रेंस रखा है तो इस तरीके से हमी तीरे की cutting करना है स्लीप्स की cutting सब में एक जैसी ही होती है पहले वीडियो में मैं आपके लिए स्लीप्स की cutting दिखा चुकी हूँ स्लीप्स की cutting उसी तरीके से करना है आज मैंने आपके लिए बोडी से नाप लेकर जो cutting करना दिखाया है शुरुबात में आने आपको ये भी समझाए थी उनका बोडी का से किस तरह से है तो इस तरह से अगर सेफ है बोडी का तो हमें इस तरीके से नाप लगा कर कटिंग करना है क्योंकि सभी के साइज में हम एक तरह से नाप लगा कर कटिंग नहीं कर सकते क्योंकि सभी की बोड़ी सेम नहीं होती है सभी की बोड़ी अलग होती है सभी की बोड़ी का सेम अलग होता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी वीडियो को लाइक कर दीजी आंगे और ऐसी वीडियो में आपके लिए लेकर आती रहूंगी नेक्स वीडियों फिर मिलते हैं नाराइन नाराइन